दोस्तों, आज मैं आपको घुटने के बाहरी हिस्से में दर्द के एक इंपॉर्टेंट कारण के बारे में बताऊंगा जिसका नाम है iliotibial band syndrome. Young adults में, रनर्स में, साइकिलिस्ट में बहुत ज़्यादा कॉमन है। इसके बारे में जानने के लिए इस वीडियो को बहुत ध्यान से अंत तक देखिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr. Rachit Gulati है, मैं medical director हूँ SAAOL Ortho Care का। दोस्तों, घुटने में दर्द की अगर बात करें तो सिर्फ वो वृद्ध अवस्था या एजेड लोगों में ही नहीं होता है, यंग पेशेंट्स में बहुत कॉमनली देखा जाता है घुटने में दर्द। यंग पेशेंट्स की अगर बात करें तो एक चौथाई पेशेंट्स के अंदर घुटने में दर्द नहीं होके घुटने के बाहरी हिस्से में दर्द होता है, जिसकी वजह से उनको बहुत असुविधा होती है चलने फिरने में या पर्टिकुलरली कुछ स्पोर्ट्स खेलने में, जैसे जो रनिंग ज़्यादा करते हैं, साइकिलिंग ज़्यादा करते हैं, डांसर्स जो होते हैं उनके अंदर ये वाला दर्द बहुत तकलीफदेह हो जाता है। इस दर्द का नाम होता है Iliotibial Band Syndrome. अगर हम इलियोटिबियल बैंड की अगर बात करें तो वो एक फेशिया होता है, कुछ मांसपेशियों के जुड़ाव के साथ बनता है। वो हमारे इलियक क्रेस्ट से स्टार्ट होता है और नीचे अपनी थाई Bone को पार करता हुआ नीचे शिन Bone या टीबिया के गर्डीज ट्यूबरकल में आके अटैच होता है। अगर उसके ओरिजिन की बात करें तो कूल्हे के आसपास अगर देखें तो तीन मसल्स यानी ग्लूटियस मैक्सिमस, ग्लूटियस मीडियस और टेंसर फेशिया लाटा के मसल्स के फाइबर्स को लेके वो वाला एक बैंड बनता है। हिप जॉइंट को और नी जॉइंट को वो पार करता हुआ नीचे शिन Bone के अंदर आके अटैच्ड होता है। कुछ ऐसे पर्टिकुलर कारण होते हैं जिसकी वजह से वो इलियोटिबियल बैंड कई बार खिंच जाता है या इन्फ्लेम हो जाता है, जलन हो जाती है, इरिटेट हो जाता है, जिससे घुटने के बाहरी हिस्से में या इस रीजन के अंदर आप देखते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो क्या-क्या होते हैं वो कारण? दोस्तों, अगर पहले कारण की बात करें तो यदि हमारे जो हिप के एबडक्टर्स या हमारे कूल्हे को जो बाहर की तरफ ले जाने वाले मसल्स अगर होते हैं वो टाइट अगर हो जाते हैं तो उसकी वजह से Iliotibial Band Syndrome आपको हो सकता है। कुछ मसल्स की वीकनेस की वजह से भी Iliotibial Band Syndrome होना बहुत कॉमन है। यदि आप अपना कार्य करने से पहले प्रॉपर वार्म अप ना करें, भागने से पहले प्रॉपर वार्म अप या कूल डाउन नहीं करें उसके बाद, या आपको कोई चोट लग जाए या कोई टाइप का जलन अगर बॉडी के अंदर चल रहा है, कोई इन्फ्लेमेशन बॉडी के अंदर हो रहा है, अगर आर्थराइटिस आपको हो रहा है, यदि आपका पाँव ओवर प्रोनेटेड है या बाहर की तरफ थोड़ा सा रोटेट हुआ हुआ है, यदि कुछ मांसपेशियों में आपके दुर्बलता आ गई है या आपकी शिन Bone जो है वो थोड़ी सी टेढ़ी हुई हुई है, टॉर्शन हुआ हुआ है, या आपका घुटना जो है वो टेढ़ा हुआ हुआ है जिसको हम वेरस बोलते हैं, इन सब पेशेंट्स के अंदर बहुत कॉमन है Iliotibial Band Syndrome हो जाना। यदि लक्षणों की बात करें तो ये क्लिनिकल डायग्नोसिस होता है, बड़े सीधे से लक्षण होते हैं। पेशेंट कंप्लेन करता है कि हमारे घुटने के बाहरी हिस्से में, स्पेशली शिन के आसपास या जो घुटने का जो बाहरी जॉइंट लाइन होती है उसके अंदर बहुत ज़्यादा जलन होती है। यदि उस एरिया को दबाओ तो दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसे हम टेंडरनेस बोलते हैं। उस एरिया में थोड़ी बहुत सूजन भी आ सकती है और चलने फिरने में, कार्य करने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, जिसे फंक्शनल इनकेपेबिलिटीज़ भी बोला जाता है। आप अगर स्पोर्ट्स खेलते हैं तो आपकी परफॉर्मेंस रिड्यूस हो जाती है और उस एरिया के अंदर आप एक क्लिक साउंड भी देख सकते हैं। यदि स्पेशली आप घुटने को 30 डिग्री एंगल के ऊपर अगर लेके जाते हैं तो पर्टिकुलरली एक क्लिक साउंड आती है जिससे दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। यदि डायग्नोसिस की बात करें तो एक क्लिनिकल डायग्नोसिस है, कुछ टेस्ट होते हैं, पर्टिकुलरली ओबेर टेस्ट करके होता है जिससे हम डायग्नोस करते हैं Iliotibial Band Syndrome को। इसके साथ साथ एक्सरे या एमआरआई या अल्ट्रासोनोग्राफी करा सकते हैं दूसरे इसके कारण को रूल आउट करने के लिए, पर प्रीडोमिनेंटली आईटीबीएस जो होता है वो एक क्लिनिकल डायग्नोसिस ही होता है। treatment की अगर बात करें तो iliotibial band syndrome 100% non surgical case होता है। इसके लिए सर्जरीज कराने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। एक proper well tailored holistic rehabilitative approach के साथ आप इस डिजीज से पार पा सकते हैं। कुछ दवाइयाँ होती हैं दर्द कम करने की, मांसपेशियों को रिलैक्स करने की, जो कि दी जा सकती है। यदि calcium, vitamin D, vitamin B twelve इत्यादि का अभाव हो तो वो वाली मेडिसिन देके उस अभाव को पूरा किया जा सकता है। एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट होती है Iliotibial Band Syndrome में। कुछ पर्टिकुलर स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज होती है, कुछ मांसपेशियों की स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज होती है जो कि Iliotibial Band Syndrome में बहुत हेल्पफुल होती है। इलेक्ट्रिकल मोडालिटीज़ की अगर बात करें तो ultrasonic therapy, TENS, IFT, SWD, PEMF therapy का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। कपिंग और ड्राई नीडलिंग भी बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है Iliotibial Band Syndrome में। डाइट का एक इंपॉर्टेंट एडजुवेंट रोल रहता ही है। यदि ये सब treatment करने के बाद भी असर नहीं होता है treatment का और दर्द बना रहता है तो हम लोकल एंटी इन्फ्लेमेटरी इंजेक्शन से भी इस दर्द को बहुत जल्दी ख़त्म कर सकते हैं। और हम SAAOL Ortho Care में रेगुलरली Iliotibial Band Syndrome का treatment करते हैं अपने होलिस्टिक नॉन सर्जिकल वेज के द्वारा। तो दोस्तों, यदि आपको या आपके किसी परिजन को ये वाली समस्या है तो शीघ्र से शीघ्र डॉक्टर को कांटेक्ट करें या अपने nearest Saaol ortho care centre में जरूर आएँ। ऐसे और जानकारी भरे वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और इस वीडियो से रिलेटेड आपके कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो बेझिझक कमेंट बॉक्स में टाइप करें। Thank you.